अंग्रेजी शासन ब्रिटिश सत्ता से मुक्ति के बार एक सुनेहरा और स्रेष्ट अवसर था जब भारत की इतिहास का पुनरलेखन सत्यता के साथ होता। अग्रेजी शासन सत्ता पर लंबे समय तक नियंत्र था जब भारत की इतिहास कारों में एक उस विचार धारा हो जो मूलता भारत के नहीं है। गुंगान हेतु इतिहास लेखन कारिये किया। यह है भारत के रास्वार, संस्कृति और अस्मिता के जो देश की स्वाधीनता के लिए संघर्ष करताओं के हिरद्यों में इस्थाई रूप से वसी हुई बातें थी विप्रीव क्रत्य था। इसी कारण सरदार बल्ला भाई पटेल जैसे योग पुरुष, रास निर्माता और अपने समय के स्वत्तों के सबसे बड़े संरक्षग और पोशग के रास्त के लिए अतुन्य योगदान का समुचित और वास्तिक परिचे भी देश वासियों से नहीं है। वल्ला भाई के कारियों भारत की अखंटा के संदर्व में सरदार के विचारों के साथ ही उनके वन्ष वे परिवार त्वारा देश के लिए किये गए सैट्डो वर्षों के त्याग, बलिदान और राश्ते संस्क्र की वे अस्मिता की रक्षा है तो किये गए कारियों पाटिदार वंच से आए, उसकुल में जन में जो रास्तवाद के लिए संघर्ष बलिदान करता समुदाय के रूप में व्यठ्यार था, बुजरात पर मुगनों के आक्रमन के समय लेवा पाटिदारों ने उनका सक्रिय विरूद किया था, छेतर से मुगन सुबेदार को ब संरक्षनात, मराठा सत्ता के सूरत से भी आगे विस्तार के कारिय में सहयोग किया था, बल्ला भाई पटेल के पिता जवेर भाई गला भाई पटेल, वश 1857 के भार्तिय स्वतंत्रता संघराम में भागिदार करता था, उन्होंने जहासी की रानी विरांगना लक्षिल में भाग लिया था, सडार बल्ला भाई पटेल के बड़े भाई विठ्थल भाई जवेर भाई पटेल, भारति स्वाधीनता संघराम के अग्रिम पंक्ति के नेता थे, वे केंद्री विधान सभा के प्रत्म भारतिय अध्यक्ष इस्त्री कर रहे थे, अपनी कई एतिहासिक विठ्थल भाई पटेल द्वारा भारत में लोक्तांत्रिक विवस्थाओं की नीव रखने और उनकी परिपक्वता के लिए जो योगदान दिया गया, आज तक अतुलनिय है, अनुकरनिय है, विठ्थल भाई पटेल, नेता जी सुभाष तंद्रबोस के राज़िती गुर ये किया था, सरदार पटेल के छोटे भाई, काशी भाई, जवेर भाई पटेल, उन्निसो पांच इस्वी में लोक मानिबाल गंदा धर्तिलक के रास्तवाद से प्रभावित होकर स्वदेशी अंदोलन में कूथ पड़े, भारत के स्वाधीनता संग्राम में सक्रिय रूप में संबिलेत हो गए थे, वे बाद में महातमागादी के नेत्रत्रो में हुए सत्या ग्रहों में भी भागिदार रहे, वे देश की स्वाधीनता के दिए संगर श्रत रहे, सरदार बल्लब भाई पटेल की सुपृत्री सूशरी मनिबेन और उनके पुत्र धाया भाई पटे देश की स्वाधीनता के लिए वे सभी संगर्षों में बढ़ चड़ कर भागिदारी की। वे निरंतर कारागारों में रही देश की स्वाधीलता के बाद सरदार पटेल के रास्तिय एक्ता और पुनर निर्मान के भाधी दतकारिये में मनी बेन हर पल अपने पिता के साथ खड़ी रही। सरदार वल्ला भाई पटेल का भारतिय स्वाधीलता संगराम में एक सेनापती के रूप में योगदान देश की एक्ता के निर्मान के लिए किया गया अगोत पुरुकारिये और रास्त की सुरक्षा, सम्रद्धी और अखंटा के लिए दिया गया दिर्वकालिक और सटीक मंत् और उन्हें एक महान भारतिय के रूप में स्थापित करता है, लेकिन क्या उनके वन्षकुल, परिवार और स्वम सर्दार पटेल के महान त्यार, बलिदान और रास्त प्रतियों के निस्था, रास्तवार, संस्क्रती और मुल्यों के संरक्षन के लिए किये कारियों का वास मिटने वालों के प्रती अन्याय की कहानी है